जी नमस्कार मेरा नाम सनी सर्वास्तो स्वागत आपका टीचर सड़ा 247 के यूट्यूब चैनल पर देखिए बिहार के एड्मिट कार्ड से रिलेटेड इंपॉर्टन न्यूज है खासकर सोसल साइंस वाले बच्चों जिनों ने गलती से भी कुछ उसमें गडबल कर दी है ठीक है जो इनकी परिक्षा होने वाली है उस परिक्षा के लिए अगर आपके एड्मिट कार्ड पर अगर आपके एड्मिट कार्ड पर लेटेस्ट फोटो अपलोड करते समय गलत फोटो अपलोड होने के कारण एड्मिट कारण सेकंड फोटो किसी अन्यवक्ति का फोटो दर्ज हो गया है तो ऐसे अभिवर्थियों कि बहुत सारे लोगों के मैसेज आ रहे थे कि हमारे वाले एड्मिट कार्ड में किसी और की फोटो लग गई है तो ऐसे लोगों को गलत फोटो एडिट कर सही फोटो दुबारा अपलोड करने के लिए अंतिम अवसर प्रदान कर र समझ दीजे पहली चीज आप इसको समझ दीजे कि आप क्या कर सकते हैं फोटो अपलोड कर सकते हैं जिसकी भी फोटो गलत हो गई जिसकी सही है उसको कोई जरुवत नहीं है जिसकी फोटो गलत अपलोड होई है वो ठीक है फिर कह रहा है कि सुधार के लिए दिए गया उक् अधारित्तिति को संबंदित परिक्षा के केंद्र अधिक्षक को समर्पित करना सुनिश्चित करेंगे आपको आयोग की वेबसाइट पर जाना है जो की है आपका bpsc.bih.nic.in ठीक है क्या है nic.in क्लियर भाई nic.in पर आप जाईएगा और इस पर जाकर उसे अच्छे से भरके और वहाँ पर जहां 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 आपको लगाना है जहां जहां राजपत्रित अधिकारी से प्रमानित कराना है मतलब अटेस्ट कराना है वो सब कराके आप ले करके अपने फोटो को सही कर लीजे अब सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट बात सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट बात परिक्षा केंद्र कोड के संबंद में विस्तरित जानकारी पांस तारीक से उपलब्द कराई जाएगी यह पहले वाले में भी लिखा था चौथा प संबंदित वैसे अभ्यर्थी जिन्होंने सामाजिक विज्यान विशय समू विशय का चैन किया है वो इतिहास भुगोल अर्थ शास्त्र और राजनीती शास्त्र में किसी दो विशय का चैन करने में अगर उन्होंने तुरूटी कर दी है तो उन्हें तुरूटी निराकरण हेतु अंतिम अवसर प्रदान किया जा रहा है मतलब अगर आपने हिस्ट्री और पॉलिटी चुनना था पर आपने गलती से हिस्ट्री और एकनॉमिक्स चुन लिया है तो अभी आपके पास समय है आप जाकर इसे क्या कर सकते हैं चेंज कर सकते हैं ठीक है अब भेरतियों को परिक्षा प्रारम होने के एक गंटा पहले तक ही परिक्षा के अंदर में प्रवेश की अनुमती दी जाएगी एक गंटा के बाद वो चीज बंदगर दिया जाएगा ओमर जब तक सील बंद ना हो जाए तब तक वहां से नहीं निकलिएगा ठीक है पॉइंट नंबर फोर शोसा साइंस वालों अगर अभी भी गलती से गलत विशय चुन लिए हो क्योंकि अभी भी कई लोगों के दिमाग में कन्फ्यूजन चल रही है कि हम कौन सा सब्जेक चूस करें क्या चूस करें मैं फिर समझा रहा हूं आसान भाशा में 500 नंबर का पेपर होगा शोसा साइंस 가 ठीक है 6-8 वालों तुमको ही सबस्यादा कलेश मचा हुआ है सुनो ध्यान से 600-8 का पेपर होगा ठीक है 500 नंबर का पेपर होगा 30 नंबर का आपका language है जो की qualifying है 40 नंबर की आपकी GS है अब बचा 80 नंबर का जो आपका सब्जेक्ट है इसमें आपको कोई दो ही सब्जेक्ट चूस करने है History या Geography में से कोई एक होना चाहिए उसके अलावा आप कोई भी दूसरा सब्जेक्ट चूस कर सकते है अगर आपने गलत कर लिया है अभी तक तो जाकर सही कर दीजे ठीक और बने रहे है चैनल के साथ बढ़ियां से अपना अंतिम रिवीजन स्टार्ट कर दीजे ठीक है जाहिंजा भारत नमस्कार